औरत, दुनिया की निस्फ आबादी। ये निस्फ आबादी सारी दुनिया की पैदावारी मशक्क़त का साठ फ़ीसद बार उठाती है, लेकिन इस मशक्क़त के एवज़ मिलने वाली कुल उजरत में उसका हिस्सा फ़कत दस फ़ीसद है। हुकूमत Pakistan International Labour Organisation के Convention 100 की बाज़ाब्ता तौसीक़ कर चुकी है। इसलिए अब इस पर लाजिम है कि अक्टूबर 2002 तक ऐसा कानूनी ढांचा वजूद में लाया जाए जिसके तहत औरत मर्दों के मसावी उजरत का हक मांग सके और महज़ औरत होना उसके तालीम हासिल करने, उजरत कमाने के मवाक़ों और तरक्की पाने की राह में रुकावट ना बने। हमारे मुआशरे में औरतों और मर्दों के दरमियान नाबराबरी सिर्फ मुआशी सतह पर ही नहीं बल्कि समाजी और सकाफ़ती हर सतह पर रवा रखी जाती है। ये गैर मुनसिफ़ाना सलूक और रवैये ख़ुद ब खुद ख़त्म नहीं हो सकते, बल्कि इनके हल के लिए रियासत और मुख्तलिफ़ समाजी हलकों की जानिब से इक़दामात की ज़रूरत पड़ेगी। मसावी उजरत का कानून इसी सिलसिले की एक कड़ी है। अब देखना यह है कि औरतों के साथ होने वाली समाजी और सकाफ़ती नाइंसाफ़ियों को कम करने में ये कानून किस हद तक और क्यों कर सूदमंद साबित होगा।
ज़्यादातर ऐसा काम औरतों को दिया जाता है जो कि बहुत ही ज़्यादा जिसमें ध्यान लगा के करने का काम है जो, जिसमें आपको सर उठाने की फ़ुर्सत नहीं मिलती है। आपने अक्सर देखा होगा घरों में लड़कियों को खामखा ही चावल दे दिए जाते हैं, दाल दे दी जाती है कि गंदी कि चलें इसको चुनें आप, ताकि औरत जो है वो सर उठा के ना देखे, औरत जो है वो ज़्यादा बातचीत ना करे, औरत जो है वो सब्र सीखे। तो बेसिक जो फ़िलासफ़ी है उसके पीछे हम वो यही है कि अगर आप गारमेंट बना रही हैं तो एक मोनोटोनस काम है, आप किए जा रहे हैं किए जा रहे हैं और आप कोई सवाल नहीं कर रहे, जबकि मर्द अमूमन ये नहीं करते हैं। उसी पोजीशन पे जिस पे मर्द आए होते हैं और औरतें आई होती हैं, मर्द टाइम के साथ बहुत आगे निकल जाते हैं, जबकि औरतें वहीं वहीं खड़ी रहती हैं।
वही रिपीटेशन होती रहती है, होती रहती है ज़िंदगी में। और आम तौर पे भी अगर आप औरतों की ज़िंदगी में देखें तो ये रिपीटेशन चलती ही रहती है। कभी भी उसका सवाल करना जो है वो मतलब गुनाह तसव्वुर किया जाता है। तो एम्प्लॉयर्स भी इससे फ़ायदा उठाते हैं और वो ये कहते हैं कि औरतें ज़्यादा अच्छी वर्कर साबित होती हैं, वो सिगरेट नहीं पीने जाती, वो उठती नहीं हैं, वो उकताती नहीं हैं, तो और उनकी उंगलियां ज़्यादा नरम हैं वगैरह वगैरह, इस किस्म की बातें जो है वो बहुत की जाती हैं। लेकिन असल जो है वो ये कि उनका जो स्टेटस सोसाइटी में कमज़ोर है उसको इस्तेमाल किया जाता है कि उनको सबमिसिव वर्कर भी अगर हैं तो सबमिसिव ही रहें। कि हमारी सोसाइटी जो है वो बहुत ज़्यादा मेल डोमिनेटेड है, पेट्रियार्कल वैल्यूज़ हैं इसमें हद से ज़्यादा।
औरतें ज़्यादा से ज़्यादा एंटर हो रही हैं मार्केट में और क्योंकि लेबर सप्लाई ज़्यादा है, डिमांड कम है, तो ज़ाहिर है उनको अपना लेबर कम वेजेस पर बेचना पड़ता है। ये कोई नई बात नहीं है। औरत को हमेशा ही कम मुआवजा मिला है काम के लिए, चाहे वही काम आदमी करे उसको ज़्यादा मिलता है, उसी काम के लिए, उतने ही काम के लिए औरत को हिस्टोरिकली ना सिर्फ Pakistan में बल्कि सारी दुनिया में, अमेरिका हो, यूरोप हो, इंडिया हो, कहीं भी औरत को कम मिला है। औरत के काम को अक्सर काम भी नहीं समझा जाता।
International Labour Organisation औरतों के और मर्दों की वर्किंग कंडीशंस के इम्प्रूवमेंट के लिए बहुत काम करती रही है। इनफैक्ट जो ये कायम हुआ था तो इसीलिए कायम हुआ था कि वर्कर्स की जो वर्किंग कंडीशंस हैं उनको इम्प्रूव किया जाए। और ये जो इम्प्रूवमेंट होता है वो किस तरह से होता है, वो होता है स्टैंडर्ड्स के थ्रू जो ILO ने कायम किए हैं। और स्टैंडर्ड्स के अंदर दो चीज़ें होती हैं, एक कन्वेंशंस होते हैं और एक रिकमेंडेशंस होते हैं। Conventions जो हैं वो मोर लाइक ट्रीटीज़ होती हैं, जैसे दो मुल्कों के बीच में एक ट्रीटी हुई है और उसको फॉलो करना या उस पर अमल दरामद करना जो है ऑब्लिगेटरी होता है। Convention 100 जो कि इक्वल पे के मुतालिक है, ये कन्वेंशन इस चीज़ के ऊपर स्ट्रेस करता है कि जो एक इक्वल रेम्यूनरेशन होनी चाहिए उस काम के लिए जिसकी के नौइयत एक जैसी है और जिसके अंदर के जॉब डिस्क्रिप्शन या जॉब स्पेसिफिकेशन जो है वो एक जैसा है, एक तरह की जॉब परफॉर्म हो रही है, तो वर्क ऑफ इक्वल वैल्यू, तो इक्वल रेम्यूनरेशन फॉर वर्क और वर्क ऑफ इक्वल वैल्यू, ये इसका मेन पॉइंट है इस कन्वेंशन का।
This convention was introduced in uh, 1951 during the ILO conference in Geneva. It was adopted. And so far as uh, we know, out of 175 member countries of the ILO, 155 countries have ratified these conventions. But I'm, I think there are more uh, countries have been ratified during a couple of months, you know, because uh, what happened is that uh, ILO has launched these uh, declarations uh, on the principles of rights at work, which has been endorsed by all the member countries in 1998, which means that uh, all the countries, uh, members of the ILO, they are encouraged to ratify all the core convention of the ILOs, which is the eight core conventions, which include Convention 100. So I think it is, by this time, it's already more than 155 countries uh, ratifying this, uh, ratify these conventions, including Pakistan.
हम एक Convention को रेटिफाई करते हैं तो हमारे लिए लाजिम हो जाता है कि उस Convention के जो वेरियस आर्टिकल्स हैं उनको हम फॉलो करें। अब वो कैसे फॉलो होते हैं? वो इस तरह से होते हैं, नॉर्मली सारे मुल्कों में यही होता है दुनिया भर में कि एक जब रेटिफाई हो जाता है Convention तो उसके जितने प्रोविजंस हैं उनको जो नेशनल लॉज हैं उनके अंदर इनकॉर्पोरेट किया जाता है।
ILO की Convention Pakistan ने रेटिफाई कर ली। अब उसको आगे चलाने के लिए और वो मकसद हासिल करने के लिए ताकि फ़ीमेल वर्कर्स और मेल वर्कर्स की जो है उनको यकसां उजरत मिले काम की नौइयत से, उस पर इसके बाद लॉ मेकिंग का स्टेप है कि इसके लिए लेजिस्लेशन होनी चाहिए, कानून बनना चाहिए। वो जो अमल है वो भी काफ़ी एडवांस स्टेज पे है। इसमें थोड़ी सी देर इसलिए हुई कि हम इस वक्त लेबर लॉज के तमाम कवानीन जो हैं, जो तकरीबन सत्तावन हैं, उसमें से तकरीबन छत्तीस सैंतीस के लगभग को हम कंसोलिडेट कर रहे हैं और उनको छः बेसिक कवानीन में तब्दील कर रहे हैं। उस एक्सरसाइज में ये एक्सरसाइज भी शामिल है, ये इक्वल वेजेस की, मेल और फीमेल वर्कर्स की।
काफ़ी देर से रेटिफाई किया गया है, इसको पहले होना चाहिए था, लेकिन Convention को रेटिफाई किए बगैर भी ज़रूरी था कि यहाँ लेजिस्लेशन होती इक्वल पे के लिए, क्योंकि 1948 का जो डिक्लेरेशन है, यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ह्यूमन राइट्स का, उसमें भी ये इक्वालिटी का इशू मौजूद है और Pakistan ने वो रेटिफाई किया था 48 में।
लेकिन अनफॉर्चुनेटली लेजिस्लेशन नहीं हुई। फिर आ, हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन बनते रहे उनके तहत भी ये ज़रूरी था कि लेजिस्लेशन की जाती, ख़ास तौर पे 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसमें आर्टिकल 25 है जो डिस्क्रिमिनेशन के ख़िलाफ़ है on the basis of sex. तो 73 के बाद होनी चाहिए थी लेजिस्लेशन, कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्लिगेशन थी, लेकिन नहीं हुई। तो ये ज़्यादा स्पेसिफिक है लेबर से मुतालिक I L O के कन्वेंशन। तो अब ये अगर रेटिफाई हुआ है तो बज़ात ख़ुद इसका कोई मतलब नहीं होगा जब तक पहले तो लेजिस्लेशन ना बने।
कि ये कन्वेंशन जो I L O Convention 100 है, इसकी इम्प्लीमेंटेशन कोई आसान चीज़ नहीं है, क्योंकि जब तक कि कोई ऐसा तरीका ना हो जहाँ पर मर्द और ख़वातीन जो बराबर का काम करते हैं, जिसकी उनको इक्वल पे मिलनी चाहिए, उसके लिए बाकायदा एक मैकेनिज़्म की ज़रूरत है जिससे आप इम्प्लीमेंट कर सकें इस कन्वेंशन को। और अब भी हम ये कोशिश कर रहे थे जब मैं हुकूमत था कि हम वो मैकेनिज़्म इवॉल्व करें। दूसरा, ख़वातीन के हकूक़ के हवाले से भी मैं समझता हूँ कि मुख्तलिफ़ हुकूमतों में वो शायद कमिटमेंट नहीं थी जो मौजूदा जब मैं हुकूमत में था, कम अज़ कम हमने अपनी मिनिस्ट्री में इस सोच को आगे बढ़ाया और कोशिश की कि ख़वातीन के हकूक़, ख़ास तौर पे जब बात होती है इक्वल पे की, उसको हम इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करें। तो ये वजह बनी कि हमारे यहाँ ये सोच पैदा हुई कि हमें इस पर काम करने की ज़रूरत है। और तीसरा यह है कि इंटरनेशनल लेवल पर भी ख़ासा इस पर काम हुआ और मुख्तलिफ़ मुल्कों ने इसको रेटिफाई किया और हमने भी महसूस किया कि इसकी ज़रूरत है कि Pakistan भी उन मुल्कों में शामिल हो जो इस कन्वेंशन को रेटिफाई कर चुके हैं। तो ये तीन वजूहात इनकी बुनियाद पर हमने कन्वेंशन को रेटिफाई करने का फ़ैसला किया।
हमने ऑलमोस्ट अभी तक थर्टी फोर कन्वेंशंस जो हैं वो रेटिफाई किए हैं, लेकिन जो इम्प्लीमेंटेशन प्रोसेस है कि उनमें से कितने इफ़ेक्टिवली इम्प्लीमेंट हो रहे हैं, there is a big question mark on that.
सबसे अहम कन्वेंशन जो है वो राइट ऑफ एसोसिएशन का है, Convention 87, वो 51 से हमने किया हुआ है रेटिफाई। लेकिन अभी भी जो लॉ है यूनियनाइजेशन के बारे में वो ज़्यादा से ज़्यादा 25% लेबर फोर्स पे लागू होता है और उसमें रुकावटें इतनी हैं कि जैसे इस वक्त तीन परसेंट से ज़्यादा लोग Pakistan में ऑर्गेनाइज नहीं हैं। तो वो उस कानून के अंदर ऐसे मसाइल हैं कि वो उसकी स्पिरिट को खुद ही वायलेट करते हैं।
हमारा एक इदारा है ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स, जिसका काम ही यही है कि हर साल वो एक सर्वे करते हैं, टोटल लेबर फोर्स कितनी है मुल्क में, और उनके एक अंदाजे के मुताबिक जो कि उन्होंने 1999-2000 का जो सर्वे किया है उसके मुताबिक Pakistan में औरतों की जो लेबर फोर्स में तादाद है वो 6.2 मिलियन यानी बासठ लाख ख़वातीन लेबर फोर्स में शामिल हैं। इसमें से कोई 4.9 मिलियन यानी कोई उनचास लाख रूरल लेबर फोर्स हैं जो कि देहातों में, गांव में काम करती हैं, और तेरह लाख 1.3 million are in the urban labour force. ये डिस्ट्रीब्यूशन वर्कर्स, लेडी वर्कर्स की, वुमेन वर्कर्स की Pakistan में इस वक्त सूरत हाल ये है।
ये जो ख़्याल है कि औरतें Pakistan में कम काम, काम करती हैं, ये ख़्याल ही दुरुस्त नहीं है, क्योंकि अगर हम Pakistan में देखें कि हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर में अभी भी Pakistan में 70% लोग you know देहातों में रहते हैं और देहात की औरत सवाए उन लोगों को छोड़ के जो बड़े बड़े ज़मींदार हैं वो उनकी औरतें घरों में बैठती हैं। लेकिन हम तो यही देखते हैं कि वो जहाँ पे छोटे ज़मींदार हैं और जो जो Pakistan में पावर्टी बढ़ रही है और ख़ास तौर पे देही इलाकों में जो गुर्बत है वो तेज़ी के साथ बढ़ रही है, तो ख़वातीन जो है वो बिल्कुल जॉब मार्केट के अंदर मतलब एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर पूरी तरह से काम करती हैं। अब ये दूसरा सवाल है कि उनमें से कितनी है जिनको उजरत मिलती है और कितनी है जो अपनी अपने फार्म पे काम करती हैं और कितनी है जिनको सिर्फ काइंड में, यानी कि ये नहीं है कि आपको उजरत नहीं मिलती है लेकिन उसका जो भी जो भी फसल है या उसका आप शेयर ले लेते हो। दूसरा ये कि इनफॉर्मल सेक्टर में हम ये देख रहे हैं कि अर्बन सेक्टर के अंदर जो हमारा इनफॉर्मल सेक्टर है उसमें बहुत बड़ी तादाद में औरतें काम कर रही हैं, लेकिन हमारा मसला ये है कि Pakistan में इनफॉर्मल सेक्टर की डॉक्यूमेंटेशन ही नहीं हुई, हमें ये मालूम ही नहीं है कि कितना बड़ा इनफॉर्मल सेक्टर है। और हम हम ये जानते हैं कि Pakistan में औरतें बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद में इनफॉर्मल सेक्टर के अंदर काम करती हैं।
इस वक्त पूरे मुल्क में Pakistan की जो लेबर फोर्स है उसकी ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी वो इनफॉर्मलाइज्ड कंडीशंस में काम करती, लेकिन औरतें जो हैं वो तो ख़ास तौर पे तो इनफॉर्मलाइज्ड कंडीशंस को अगर आप देखें, अक्सर लोग ये सोचते हैं कि इनफॉर्मल सेक्टर वो होता है जहाँ थोड़े से लोग काम कर रहे हों, कोई प्रॉपर जो है वो प्रेमिसेस ना हो। ऐसा नहीं है, पर वो रेगुलेटेड अगर नहीं है तो वो इनफॉर्मल है, यानी लीगल बेनिफिट्स लोगों के ना हो तो वो सब इनफॉर्मल है, चाहे वहाँ दस हज़ार लोग क्यों ना काम कर रहे हों। तो एम्प्लॉयमेंट की नेचर को देखना है, कहाँ बैठ के लोग काम कर रहे हैं, वो इतना अहम अब नहीं है। तो दस हज़ार की टेक्सटाइल मिलों में जो है सेवेंटी परसेंट लोग अगर कॉन्ट्रैक्टर्स के थ्रू हैं तो वो इनफॉर्मल, उनको वही पैसे मिलते हैं जिस दिन उन्होंने काम किया, उसके अलावा उनका कोई बेनिफिट नहीं है। तो लीगल कोई बेनिफिट उन्हें नहीं है।
तो जैसे कि एक अनडॉक्यूमेंटेड अनरजिस्टर्ड जो है वो कारोबार होता है, इसी तरह अनडॉक्यूमेंटेड वर्कर जो है वो भी इनफॉर्मल है और वो अक्सरियत है। और औरतें जो हैं वो 90 परसेंट से ज़्यादा ऐसे ही इदारों में काम करती हैं और ऐसी सिचुएशंस में काम करती हैं।
ओरंगी में आप चले जाएं, लालू खेत में चले जाएं, कोरंगी में जाइए, इवन अब जो पॉश इलाके समझे जाते हैं या जो मिडिल क्लास एरिया समझे जाते हैं, वहाँ पर भी रिहायशी इलाकों में छोटे छोटे कारखाने हैं या उनके साथ जो छोटी गरीब आबादियाँ हैं, वहाँ पर लोग जो है वो घरों में काम कर रहे हैं। उसमें बहुत ज़्यादा वैरायटी है। वो फूड पैकेजिंग से लेकर सुजुकी के पुर्ज़े बनाने तक और हिटाची और फ़िलिप्स के जो ट्यूबलाइट्स हैं ये बनाने तक का काम जो है वो घरों में हो रहा है। ये जब हमने देखा तो फिर हम लोगों ने सोचा कि एक कंपैरिजन करना चाहिए कि फैक्ट्री वर्कर्स जो हैं उनके क्या हालात हैं और जो औरतें घरों में काम कर रही हैं उनके क्या हालात हैं। उसके बारे में कहा यह गया कि जी औरतों को घर में काम करना ज़्यादा सूट करता है, क्योंकि घर से नहीं निकलना पड़ता, क्योंकि घर का काम कर सकती हैं, क्योंकि बच्चे पैदा कर सकती हैं, पाल सकती हैं, फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो है वो निभा सकती हैं। लेकिन अगर आप ये देखें कि उन औरतों को ख़ुद क्या मिलता है उससे, उनका बर्डन बहुत ज़्यादा हो जाता है और इस तरह से ज़्यादा हो जाता है कि उनको कोई रास्ता नहीं है कि वो उसे कम कर सकें। मिडल मैन जो है वो उसके हाथों परेशान होती हैं, फैमिली के हाथों परेशान होती हैं कि फैमिली वाले ये भी चाहते हैं कि आप काम भी करें और फैमिली वाले ये भी चाहते हैं कि आप बाकी ज़िम्मेदारियां भी पूरी करें।
दूसरा जो ये ट्रेंड है इनफॉर्मलाइजेशन का, क्योंकि ट्रेड यूनियंस कम हैं और ये कम होते चले जा रहे हैं क्योंकि फैक्ट्रियां बंद हो रही हैं, घरों में काम जा रहा है, तो उस वजह से बहुत ज़्यादा तादाद में बच्चे और औरतें इस काम में आ रही हैं जो कि घरों में बैठ के काम करते हैं। और घरों में बैठ के आप बिल्कुल किसी किस्म के कानून को इंश्योर नहीं कर सकते हैं। तो उधर औरतों का जो एक्सप्लॉयटेशन है वो सबसे ज़्यादा हाई लेवल पर है और उधर ही घरों के अंदर ही जो औरतों और बच्चों को मुआवजा मिलता है वो ऑलमोस्ट मतलब वन फोर्थ है ऑफिशियल वेज का, क्योंकि औरतों और बच्चों के काम को कोई ख़ास वो तरजीह भी नहीं दी जाती, कुछ ज़्यादा समझा भी नहीं जाता है।
तो कारखाना और घर से लेकर एक चेन है जिसके अंदर लोग काम कर रहे होते हैं और वो बड़ी चेन में सारे अक्सरियत लोगों की वो है जो आपके सामने नहीं है, ये किसी इदारे में नहीं है, जो डॉक्यूमेंटेड नहीं है। और जैसे मैंने कहा कि औरतें ख़ास तौर पे, तो इसको जब हम सामने रखेंगे तो हम उन वर्कर्स की बात करें जो अनडॉक्यूमेंटेड है, जिनका काम हिडन है, जो लोगों को नज़र नहीं आते हैं। तो वो बहुत सी ऐसी भी चीज़ें हैं कि बहुत से लोगों को काम करना पड़ता है लेकिन वो ये चाहते हैं कि वो नज़र ना आए।
तो माशरे के अंदर भी उसके लिए एक गुंजाइश मौजूद है कि लोग फैमिलीज़ और ख़ानदान और मर्द ये सोचते हैं कि हाँ औरतें काम तो करें, लेकिन अगर उनसे पूछा जाए तो वो ये चाहेंगे कि उनको पता किसी को ना चले कि उनके यहाँ औरतें काम करती हैं, क्योंकि वो गैरत का सवाल है। एक मेल ब्रेड अर्नर का तसव्वुर है जो अभी तक है, जो फिक्शन है, रियलिटी नहीं है, इसलिए कि पहले भी औरतें घरों में काम करती थीं। तो ये यानी एटीट्यूडनल इश्यूज़ के साथ साथ कि वो काम हिडन है, उसको विजिबल होने की ज़रूरत है और राइट्स को उसूली तौर पर इससे जोड़ देने की ज़रूरत है कि कहीं भी बैठ के कोई काम करेगा उसका राइट होना चाहिए।
जो इनफॉर्मल सेक्टर है उसमें सबसे ज़्यादा काम ख़वातीन वर्कर्स काम कर रही हैं। तो उसमें सबसे ज़्यादा जो मैं कहूँगी कि वो फैक्ट्री गवर्नमेंट में है और सेकेंडली वो घरों पे जो काम करती हैं, उनको किसी किस्म का तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं है। वो अपने हुकूक के लिए बात नहीं कर सकती हैं कि मतलब अगर कम पैसे उनको उजरत दी जाती है तो वो ये ठेकेदार से या मिडिल मैन से ये नहीं कह सकती कि आप मेरी उजरत बढ़ाएं।
तो औरतों के साथ यही फ़िक्र होती है कि अगर हम ये काम नहीं करेंगे तो जो सेठ है या कॉन्ट्रैक्टर है वो दूसरे नेबरहुड में जाके वही काम दे देगा, तो इसलिए उनकी तो रोज़ी भी ख़त्म हो जाएगी और वापस उनके नेबरहुड में कोई आएगा भी नहीं कम्युनिटी में। तो ये हुआ। लेकिन इंडिया में कई मिसालें हैं जहाँ पर बहुत इफ़ेक्टिव किस्म की उन्होंने ऑर्गेनाइजिंग की, जहाँ पर उनको सपोर्ट भी मिली अपनी स्टेट से, आ, हमारे यहाँ जो प्रोविंसेस हैं या लोकल गवर्नमेंट के इदारों से सपोर्ट मिली, तो कुछ उन्होंने कवानीन की मदद से वो किया, लेकिन उन्होंने की जो था उनका वो ऑर्गेनाइजेशन का था। तो इनफॉर्मल सेक्टर में ऑर्गेनाइजेशंस हुई हैं। सेवा सबसे बड़ा इंडिया में औरतों का एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें कि यही उजरत के हवाले से ही शुरू हुआ था और बहुत सक्सेसफुल रहा है। तो मिसालें तो मौजूद हैं, सिर्फ यह है कि हमने भी आगे लेके जाना है इस काम को।
हमने स्टडी की तो हमने उनसे पूछा कि आप क्या समझती हैं, क्या होना चाहिए, क्या आप ऑर्गेनाइजेशन के लिए कोई वक्त निकाल सकती हैं, या जो ट्रेड यूनियंस हैं औरतों की या जो वुमेन ऑर्गेनाइजेशंस हैं, क्या आप उनके साथ मिल के काम कर सकती हैं, आपको लगता है? तो उनका कहना ये होता है कि देखिए हमारे लिए सबसे अहम चीज़ जो है वो हमारा काम है, क्योंकि हमें मालूम है कि ये कम मुआवजा मिल रहा है, हमें ये भी पता है कि ये काम हमें मतलब इरेगुलर है और बीच में से पैसे खाए जाते हैं, हमें सब कुछ पता है, लेकिन बात यह है कि हम घर से नहीं निकल सकते और हम कोई आ, मतलब अपने हक़ के लिए ख़ुद आवाज़ नहीं उठा सकते हैं। और अगर हमने ऑर्गेनाइज़ होने की कोशिश भी की तो वो एक अलग काम हो जाएगा जो कि हमारे ऊपर एक और बर्डन हो जाएगा। दूसरी चीज़ जो हमें नज़र आई इन सब चीज़ों के अलावा वो ये कि लोग एक दूसरे पर ट्रस्ट नहीं करते हैं।
उस ट्रस्ट ना करने की वजह ये लोग बताते हैं कि जो अभी पिछले कुछ सालों में जो मतलब एथनिसिटी का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, एक वो भी बहुत बड़ा मसला है। दूसरा ये कि औरतों की मोबिलिटी जो है वो बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्टेड है हमारे माशरे में, कि औरत जो है अगर उसको अपने पड़ोस की औरत से भी मिलने के लिए जाना है तो उसको अपने घर के मर्दों से, हत्ता कि अपने बेटों से और छोटे बहन भाइयों से भी, भाइयों से ख़ास तौर पे उनको बता के उनको कॉन्फिडेंस में लेके जाना पड़ेगा, वरना उसकी कैरेक्टर असैसिनेशन और ये और वो वो सब बहुत ज़्यादा कॉमन है हमारे यहाँ।
एक मिसाल है अगरबत्तियाँ बनाना, जो कि वो घरों में बनाती हैं। एक हज़ार अगरबत्तियों के एवज़ उनको पाँच रुपए मिलते हैं, पाँच से सात रुपए। इस पर मुनहसिर है कि अगरबत्ती का साइज़ क्या है, बड़ी है या छोटी है। सारा दिन लगता है एक हज़ार अगरबत्तियाँ बनाने का और उसका जो गूदा होता है उसमें से फ्यूम्स जो निकलते हैं वो बड़े स्ट्रॉन्ग होते हैं। मुझे नहीं मालूम उसमें क्या केमिकल्स होते हैं, लेकिन उनके साथ आप तीन चार घंटे बैठना इम्पॉसिबल है। वो औरतें ख़ुद नहीं बैठ सकती हैं और उनको उसको गूदा, गूदे को जब गूंदती हैं तो उनके हाथों में और जिल्द पर एक्जिमा रहता है। और जो कई औरतें थीं जिनके अनबॉर्न बेबीज़ जो कि एक्सपेक्ट कर रही थी, उनके अनबॉर्न बेबीज़ को भी प्रॉब्लम्स थे, ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स और स्किन के प्रॉब्लम्स, और उनके अगर कोई ज़ख़म लग बन जाते थे वो सही ठीक नहीं होते थे। तो ये हैज़र्डस, ये सिर्फ एक मिसाल है हैज़र्डस काम की, जो कि किसी को ख़्याल भी नहीं आता कि ये हैज़र्डस है। हम तो जब उन औरतों के पास बैठते थे, दस मिनट में हमारे सर में शदीद दर्द शुरू हो जाता था। वो कहती थी हम चार घंटे ये कर सकते हैं। तो मतलब वो उन्होंने अपने आप को इतना ज़्यादा वो कर लिया था। लेकिन ये काम तमाम दिन में एक घराना कितनी अगरबत्तियाँ बना सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा दो हज़ार, जब सब बच्चे भी मिल के कर रहे थे। लेकिन उसका हेल्थ पर क्या इफ़ेक्ट है, स्पेशली लॉन्ग टर्म में, हमें तो इमीडिएट टर्म में नज़र आ गया डॉक्टर को, लेकिन लॉन्ग टर्म इसकी स्टडीज़ होनी चाहिए कि दस साल बाद अगर इनको कैंसर होता है तो वो क्यों होता है। यही अगरबत्तियाँ जब हम बाज़ार से ख़रीदते हैं तो हम दस बारह रुपए में एक पैकेट लेते हैं जिसमें कोई दस बारह अगरबत्तियाँ होती हैं। आप सोचें कि कितना इसमें एक्सप्लॉयटेशन इन्वॉल्व है, जहाँ पर आप हज़ार अगरबत्तियाँ पाँच रुपए में बना रहे हैं और मार्केट में आप दस अगरबत्तियाँ दस रुपए में ख़रीद रहे हैं।
होम बेस्ड वर्कर्स के साथ प्रॉब्लम ये भी है कि उनको बार बार उठना पड़ता है काम के लिए, इसलिए कि उनको जो बाकी घरेलू ज़िम्मेदारियाँ जो सो कॉल्ड हैं उनको वो भी पूरी करनी पड़ती हैं। उनके बच्चे भी ज़्यादा होते हैं क्योंकि उनका एक्सेस नहीं है कि रिप्रोडक्टिव चॉइसेस क्या क्या हो सकती हैं। ज़्यादातर जो होम बेस्ड वर्कर्स हैं वो चाहे यंग हैं, लेकिन वो ज़्यादातर उनके पास पढ़ने लिखने की फैसिलिटी उनको कभी हासिल नहीं हो सकी, इसलिए ज़्यादातर जो वर्कर्स हैं वो पढ़े लिखे नहीं हैं।
उनमें बच्चों की भी तादाद शामिल है, उनमें यंग लड़कियों की भी तादाद बहुत बड़ी तादाद शामिल है और उसमें औरतों की भी बड़ी तादाद शामिल है जो मैरिड हैं और उनके बच्चे हैं। इनको ये काम मिलता क्यों है? ये भी एक अहम बात है कि जो औरतें घरों में काम कर रही हैं वो काम आखिर उन्हें क्यों दिया जाता है, जबकि ये भी कहा जाता है कि ये तो गैर हुनरमंद हैं और ये फ़लानी चीज़ नहीं कर सकती हैं, तो वो काम उनको क्यों दिया जा रहा है? ज़्यादातर कॉस्ट को कम करने के लिए लोगों को घरों पे काम दिया जाता है। उसमें उनकी वो कॉस्ट कभी भी इंक्लूड नहीं की जाती जो वो अपने तौर पे इस्तेमाल करते हैं, मतलब उनका इनपुट जो है उसे कभी भी काउंट नहीं किया जाता। फॉर एग्ज़ाम्पल उनका जो घर है वो स्पेस जो यूज़ कर रहे हैं, जो बिजली वो यूज़ कर रहे हैं, जो गैस यूज़ कर रहे हैं, जो मेंटेनेंस के मद में पैसे वो ख़र्च कर रहे हैं, आ, दूसरा जो कभी कभी धागे और ये सब चीज़ें भी वो लोग खुद ही इस्तेमाल करते हैं, जो उनकी सेहत को जो प्रॉब्लम्स हो सकती हैं और जो होती हैं, स्पेशली ज़्यादातर लोगों की आँखों के ऊपर, बिनाई के ऊपर बहुत असर पड़ता है, कमर के दर्द की तकलीफ़ होती है, रिप्रोडक्टिव हेल्थ के ऊपर प्रॉब्लम्स बहुत आ जाती हैं, यानी जो उनका पूरा सेहत जो है वो बहुत ज़्यादा मुतासर होती है। और एक अंदाज़ा आप उसका इस तरह से भी लगा सकते हैं कि एजिंग बहुत जल्दी आ जाती है उनके ऊपर, मतलब एक तीस पैंतीस साल की औरत जो है वो आपको लगता है कि कोई चालीस पैंतालीस साल की औरत है, क्योंकि उसको इतना ज़्यादा काम और इतना लगातार करना पड़ता है कि उसकी सेहत जो है वो बहुत ज़्यादा मुतासर होती है। दूसरी तरफ ये कि मुआवजा उनको बहुत कम मिलता है।
देखिए जी, बात यह कि ये भट्टे के ऊपर काम करती है और ईंटें बनाते हैं, तो वहाँ का ठीक मालिक जो है या ठेकेदार जो है वो उसके शौहर को इतना पैसा दे रखा होता है उधार के सूरत में कि वो औरत सारी ज़िंदगी काम करती रहती है और उसका पैसे उतारती रहती है। ना उसको मेडिकल फैसिलिटीज़ है, ना उसको ज़च्चगी अलाउंस है, ना उसे कुछ है, वो सिर्फ सारा दिन काम करे। इसी तरह रोड के अंदर औरतें काम करती हैं, रोड बनाने के अंदर आपको काठियावाड़ी ये दुनिया औरतें देखें, पीली साड़ी बांधी काम करती हैं, सारा दिन काम करेंगी, कोई उनको फैसिलिटीज़ नहीं। अनऑर्गेनाइज औरतें जो घरों में काम करती हैं उनकी कोई मेडिकल फैसिलिटी, हालांकि इनकी सोशल सिक्योरिटी के तहत इनका इलाज होना चाहिए, इनको ओल्ड एज बेनिफिट के तहत उनको बुढ़ापे का मिलना चाहिए, कुछ नहीं। तो हमारे यहाँ के आठ दस परसेंट टोटल मजदूर ऑर्गेनाइज है, बाकी तो अनऑर्गेनाइज मजदूर इतना है कि जिसको हम ऑर्गेनाइज करें तो बहुत सारा बहुत कुछ हो सकता है, लेकिन हम ऑर्गेनाइज करने के लिए भी हमें चाहिए, ऑर्गेनाइज गवर्नमेंट होने नहीं देती है।
अब अगर गवर्नमेंट ये इजाज़त दे कि ये लोग जो घरों में काम करते हैं इनको ऑर्गेनाइज करके इनकी एसोसिएशन बना के इन इनके हकूक़ के लिए लड़ा जाए, तो वो इसके लिए तैयार नहीं। पर हमने सब उनको जो है तजावीज़ मैंने ख़ुद लिख के दी है। इतना घर की औरतें भट्टे में काम करने वाली आती हैं, खेत के अंदर काम करने वाले, खेत की औरतों को, किसानों को, किसान औरत को, जितनी भी काम करने वाली हारी औरत को और मर्दों को, इनको ट्रेड यूनियन बनाने की कानूनी तौर पे इजाज़त दी जाए। नहीं है, नहीं है। हमने मुतालबा किया, मैंने लिख के भेजा, मैं आपको कहें, मैं तमाम जो कुछ तजावीज़ लिख चुकी हूँ उसमें कि हारियों को ट्रेड यूनियन बनाने की इजाज़त दी जाए। अगर हारियों की ट्रेड यूनियन बनती है तो उनको मेडिकल फैसिलिटी मिले, सोशल सिक्योरिटी का मसला मिले, उनको ओल्ड एज बेनिफिट मिले। वो तो बेचारी सारी ज़िंदगी काम करते करते रहते हैं, ना औरत को ना मर्द को कुछ भी नहीं मिलता वहाँ, उल्टा उनकी बच्ची उनके पास रहन होती हैं। तो ये तब हो सकेगा जब इस मुल्क के अंदर ये फ्यूडल लॉर्ड सिस्टम का कलम कमानी हो। फ्यूडल लॉर्ड जो है वो कभी भी नहीं करने देगा।
This uh, convention on equality, equality means that equal pay for men and women doing equal work, but also equal in, in the employment uh, working conditions, that they should get uh, good employment uh, for men and women as well. This equality become a very global agenda. It's not only an ILO agenda. All the international agencies, they have adopted this agenda. So equality become a global, become an international agenda.
तो ये मर्दों के निस्बत हमारी औरतों को उजरत बहुत कम मिलती है और मर्द से ज़्यादा कंपनी में औरत मेहनत करती है। छाटी करना, हर किस्म का माल अलग अलग करना, मच्छी मतलब जितने किस्म के उनके जैसे ग्रेड के मुताबिक मच्छी को निकालना, तो ये सारे औरतों का काम है। और सिर्फ मर्द सुपरवाइज़र होते हैं, उसको इससे डबल यानी समझ लेगा टिबल तनख्वाह मिलता होगा, लेकिन औरत का ये हक नहीं मिलता। और अगर कोई औरत किसी मजबूरी से अगर रिटायरमेंट ले भी लेती है तो उसका बोनस वगैरह जो पेंशन वगैरह है वो भी नहीं देते।
औरत होने के नाते से उनके साथ हर तरह की हरासमेंट होती है, जैसे अनईक्वल वेजेस हैं, अनईक्वल वर्किंग कंडीशंस हैं, प्रेफरेंसेस हैं, प्रमोशंस के अंदर you know problems हैं, तो ये सारी चीज़ें उनको फेस करनी पड़ती हैं।
जो वर्किंग है वहाँ पे कटिंग की या दूसरी और भी मतलब ग्राफ बनाने की, वो एक लड़की भी कर रही है, वही आदमी भी कर रहा है, तो उसमें ये मिसाल है कि उसमें फ़र्क है वेजेस में उनकी। तो उसको तकरीबन सिक्स थाउजेंड उसको मिल रहे हैं, तो उस औरत को फोर थाउजेंड भी नहीं मिल रहा है, इतना फ़र्क है।
हर एक कंपनी में पचास औरतें काम करती हैं, तो उनको तो जो शुरू में तनख्वाह पे रखते हैं उन्हीं वही तनख्वाह देते हैं, चाहे वो पाँच साल काम करे चाहे वो दस साल काम करे। पंद्रह सौ में रखा है तो उसको रिटायरमेंट के वक्त भी वही तनख्वाह मिलेगी पंद्रह सौ। उसमें उनको कोई मतलब मैटरनिटी होम जैसे डिलीवरी की कोई सहूलत नहीं है, उसकी कोई छुट्टी नहीं देते। तीन महीना उसूलन कानून के मुताबिक हर औरत को तीन महीना हक है।
तो वो कंपनी वाले देते नहीं हैं। अगर औरत छुट्टी मांगती है तो उसको हमेशा के लिए छुट्टी कर देते हैं, ठीक है आप जाओ घर पर आराम करो। उसको जो डिलीवरी का ख़र्चा है वो भी कानून में है हमारे कि उनको मिलना चाहिए, तो वो भी उनको नहीं मिलता। बीमारी का अलाउंस वो भी नहीं मिलता कि भाई कोई बीमार है उसका अलाउंस में होता है, कानून में है बहुत सारे, लेकिन हमारी औरतों को ये कानून पता नहीं है क्योंकि इनमें इतनी तालीम नहीं है। इनको तनख्वाह देते पंद्रह सौ, अंगूठा लगाते तीन हज़ार पे, तो वो पढ़ी लिखी है नहीं, उनको समझ ही नहीं है कि हम किस चीज़ पे अंगूठा लगा रहे हैं। अगर कोई इन्फेक्शन आता है, कोई इंस्पेक्टर आ गया, तो वो पहले से औरतों को बता दिया जाता है कि तुमको ये ये बोलना है, इसके अलावा बोलोगे तो तुम्हारा नौकरी ख़त्म। तो गरीब औरतें डर के मारे वही बोलती है जो सिखाते हैं, जो कंपनी का मालिक है या इंचार्ज है, जो सिखाते हैं वो वही बोलती है कि हाँ हमें इतना मिलता है। ना इनको कोई खाने पीने की सहूलत है कंपनी में कि समझ ले, कई कंपनियों में तो चौबीस चौबीस घंटे, जैसे हमारी एक बहन ने कहा अभी कि हम चौबीस घंटे काम करते हैं, हमको सोलह सौ रुपया देते हैं या छब्बीस सौ रुपया, सारे जैसे ओवर टाइम वगैरह मिला के छब्बीस सौ रुपया महीना बनता है।
लेबर लॉज के जो इम्प्लीमेंटेशन है उसको जो ओवरलुक करने वाली या उसको चेक करने वाली जो मशीनरी है जो कि हमारे लेबर डायरेक्टरेट्स कहलाते हैं और उनके जो लेबर इंस्पेक्टर्स, क्योंकि अब हमारे यहाँ कुछ अरसे से औरत औरतें भी ली गई हैं जो कि लेबर वेलफेयर ऑफिसर्स बनी हैं और वो भी जाती हैं और वो भी इंस्पेक्ट करती हैं। लेकिन मेरी फीलिंग ये है कि ये इंस्पेक्शन रिपोर्ट जो हैं इतनी इफ़ेक्टिव नहीं होती हैं। अगर एट the tripartite level ये चीज़ होए तो ये ज़्यादा मौसर साबित होएगी, क्योंकि वर्कर्स आपको पता है नॉर्मली जब कोई गवर्नमेंट का बंदा जाता है तो इतनी पर्टिकुलरली हमारी औरतें इतनी हिम्मत नहीं करती हैं कि अपनी जो मुश्किलात हैं उनको बयान करें, क्योंकि उनको हमेशा ये डर होता है कि कहीं हमें निकाल ना दिया जाए। जैसे मैंने पहले आपको बताया कि इकोनॉमिक नेसेसिटी है उनके लिए वो एम्प्लॉयमेंट, वो जॉब, तो उनको ये डर होता है कि कहीं हमें जॉब से ना निकाल दिया जाए या हमसे बदसलूकी ना होए।
पाँच साल पहले जो तनख्वाह में बिठाया वही तनख्वाह से ही हम लोग शुरू में पाँच साल ख़त्म हो जाए वही तनख्वाह में बोलता है करो तो करो, नहीं करो तो निकाल जाओ, डांटते रहता है। यही होते जा रहा है हमारे साथ। ना हम लोगों का हिस्सा मिलता है, ना हम लोगों का बोनस मिलता है, ना हम लोग का कोई डॉक्टर का इलाज के पैसे मिलता है, और भी बाकी कानून का हमारे को पता नहीं है। सब बोलता है और भी ऊपर और कुछ मिलते हैं, वो भी हमारे को नहीं मिलता है, कुछ नहीं मिलता हम लोगों को। अब यही मजबूरी से हम काम करे जा रहे हैं।
मेरा नाम कमला शामू है, मैं केएमसी में काम करती हूँ और 25 साल हो गए हैं मुझे यहाँ काम करते हुए, लेकिन हमारे कोई मसले जो है ना हल नहीं हुए अभी तक। और उसके बावजूद जो है हमारा लेटर नहीं निकाला जा रहा है। हमारे को पाँच साल भी काम करा रहे हैं ऊपर, दस साल भी कराएंगे तो वो तनख्वाहें हमारी कटेंगी। हमें तो नहीं पता, हम अनपढ़ हैं और ना हमारी कोई यूनियन है, ना कोई हमारी सुनाई है।
ठीक है, और दूसरी बात, हमारे जो है ये हकफन के पैसे हैं, हमें ये नहीं पता हमारा हकफन कितना कटता है कितना नहीं कटता। और हमारी जो छुट्टियां हैं वो हमें दी नहीं जाती, अगर छुट्टी देंगे तो हमें तनख्वाहें रुला कर देते हैं ये लोग। और डिलीवरी के केस की छुट्टियां हैं, अगर किसी को मिलती है तो साल साल तनख्वाह रुलाते हैं और पूरी नहीं देते हैं।
ख़वातीन स्वीपिंग का काम करती हैं, सैनिटरी स्टाफ जो है, और ये बड़ा मुश्किल काम करने वाला है। सड़क के ऊपर जब झाड़ू देती हैं, उसका प्रेग्नेंट होती है, बच्चा पैदा होने वाला हो तो वो बेचारी को झुक के देना चाहिए। हालांकि हेल्थ वर्क ऑर्गेनाइजेशन ने इस बात का फैसला, ये बिल्कुल क्लियर कट का कानून है कि वो झुक के नहीं बल्कि खड़े होके वो जो है वो डस्टिंग करेगी, सफाई करेगी सारी सड़क की, क्योंकि झुकने से उसके रीढ़ के मोहरे जो हैं वो टेढ़े हो जाते हैं, जिसकी वजह से औरत को काफ़ी तकलीफ़ होती है। लेकिन उसमें ये हमारे यहाँ अभी तक वो सिस्टम नहीं है। तो ख़वातीन जो स्वीपिंग स्टाफ काम करती हैं, इनको कुछ भी नहीं मिलता था, ना पेंशन, ना ग्रेजुएटी, ना कुछ। अब तो पेंशन मिल भी हमने करवाई, ग्रेजुएटी भी मिलती है, अब इनको औरतों को छुट्टियाँ भी मिलती हैं। तो जैसे जैसे माशरे में इर्तिका आएगा तो वो लाज़मी तौर पे औरतें आगे बढ़ेंगी।
हमारे बच्चे रोते हैं, बोलते ये नौकरी है केएमसी की, आपकी क्या है ये केएमसी के अंदर। पहले बुक के अंदर हर सदर था, अपने कनीज़ फातिमा थी, तो उस टाइम के ऊपर हमें तनख्वाह टाइम से मिलती थी दो तारीख को।
सिर्फ यूनियन ना होने की वजह से ये मुश्किलें हैं। और अगर हमारे लिए कोई लीडर बनना चाहे तो बन जाए, और अगर कोई लीडर बनता है तो केएमसी कॉरपोरेशन उठा के उसको बंद कर देती है।
कुछ अंदाज़ों के मुताबिक तीन फ़ीसद से कम Pakistan के लेबर जो है वो ट्रेड यूनियंस का हिस्सा हैं। उस वजह से बहुत कम लेबर है जिनके राइट्स जो हैं प्रोटेक्ट हो सकते हैं लेबर यूनियंस के हवाले से। लेबर यूनियंस में, ट्रेड यूनियंस में फर्दर अगर जाएं तो औरतों की तादाद बहुत ही कम है और अक्सर जो है ट्रेड यूनियंस की जो रेपुटेशन होती है वो अच्छी नहीं समझी जाती। जो औरतें घरों से निकलती हैं काम के लिए, उनको अक्सर इजाज़त नहीं होती है कि वो उनकी एक्टिविटीज़ में हिस्सा लें या उनका कुछ और। तो हमारे पास बहुत कम ख़वातीन हैं जो कि रोल मॉडल्स भी बन सकें और ख़वातीन के लिए। उस वजह से भी ख़वातीन के हवाले से उनके हुकूक और भी ज़्यादा कम और वो हो जाते हैं। और जो सर्वेस हमने किए हैं, बहुत कम ख़वातीन को अपने लीगल कवानीन के बारे में मालूम था कि हमें कम से कम मतलब जो उजरत है उसके लिए कितने तनख्वाह मिलनी चाहिए, वो उनको कुछ मालूमात नहीं थे। और अगर उनसे हमने पूछा कि आप इसके बारे में कुछ करना चाहती हैं, तो उन्होंने कहा कि हाँ, हम करना तो चाहते हैं, लेकिन उनको बहुत फ़िक्र थी कि कहीं उनसे उनकी जो जॉब है, जो काम है, वो छूट ना जाए, क्योंकि ज़ाहिर है जो भी सेठ हैं, मालिक हैं, उनको अच्छा नहीं लगेगा कि वो इस किस्म की एक्टिविटीज़ में हिस्सा लें, तो और ये कि उनको घर वाले भी बुरा समझेंगे।
हमने सर्वे किया था एक एक हज़ार से ज़्यादा औरतों का Pakistan के चार शहरों में, तो हमने देखा कि जो उस वक्त की मिनिमम वेज थी वो किसी भी वर्कर को नहीं मिल रही थी और वो सब स्किल्ड काम कर रहे थे और वो सब जो है अपनी काम में जिस जगह भी थे वो एक साल से ज़्यादा अरसे से काम कर रहे थे, तो इसका मतलब वो परमानेंट वर्कर्स की कैटेगरी में थे, लेकिन उनको किसी को भी मिनिमम वेज नहीं मिल रही थी और उनको अक्सर लोगों को ये पता भी नहीं था कि उस वक्त की मिनिमम वेज क्या है।
अगर वो वीविंग में किसी टेक्सटाइल में काम करती है तो वहाँ का सेठ उसको इतना दबाता है कि तुम यूनियन की यूनियन, अच्छा यूनियन बाजी करती हो, वो फ़ौरन निकालता, उसको अपनी नौकरी की फ़िक्र होती है, अगर मैं यूनियन बाजी में निकल गई तो मैं क्या करूँगी। और वो अपनी मजबूरी के तहत नौकरी करती होती है, अपने माशी मसाइल को हल करने के लिए नौकरी करती होती है। तो इसको वो कहते हैं वो नहीं। औरत जो है, इवन मर्द जो है, आजकल का जो ट्रेड यूनियन का ट्रेंड हुआ है, मर्द जो है ट्रेड यूनियन में आने से डर डर रहा है।
अभी भी मसला ये है कि हमारे जो ट्रेड यूनियंस हैं उनमें जो है एक मैं महसूस करता हूँ कि एक किस्म की रुकावट है ख़वातीन वर्कर्स के हकूक़ को आप कह सकते हैं आगे बढ़ाने में। और बड़ा ज़रूरी है कि हमारे मेल जो ट्रेड यूनियन वर्कर्स हैं उनमें ज़्यादा एक शऊर पैदा हो जिसकी बुनियाद पर फ़ीमेल वर्कर्स जो हैं उनके लिए एक स्पेस बने within the trade union. जब तक वो नहीं होगा तो बड़ा मुश्किल है कि वर्कर्स की तंजीमें जो हैं वो ख़वातीन को अपने हकूक़ दिलवाने में कोई अहम रोल प्ले कर सकें।
कि अक्सर लोग नहीं आते इस तरफ, लेडीज़ स्पेशली वो तो बिल्कुल आना ही पसंद नहीं करती हैं, इसलिए कि उनको खौफ होता है घर वालों का, इंतज़ामिया का, जहाँ वो जॉब कर रही होती हैं वहाँ बहुत ज़्यादा लोगों का प्रेशर होता है कि आप यूनियन में नहीं जाओ।
कई लड़कियाँ काम करने के लिए निकलना चाहती हैं, ट्रेड यूनियन में आना चाहती हैं, उनके घर वाले इजाज़त नहीं देते, घर वाले इजाज़त नहीं देते, वो कहते हैं कि नहीं हमने नहीं करना कि ये। तो ट्रेड यूनियन मूवमेंट में ख़वातीन का काम करना, मेंबर के हद तक हो सकती हैं, यूनियन में आ जाती हैं, लेकिन वो आगे बढ़ के क़यादत करने के लिए तैयार नहीं।
जब मैं यूनियन में आई थी तो मुझे भी हर तरफ से मना किया जा रहा था कि यूनियन में नहीं जाना, बिल्कुल मना। और जब यूनियन में चला जाता है तो इंतज़ामिया जो उनको अच्छा नहीं समझती।
हमारी ख़वातीन टीचर्स को जहाँ नामुनासिब रवैये का सामना करना पड़ता है बाज़ औक़ात मर्द हज़रात की तरफ से, उनको वेजेस के लिहाज से भी कई मसाइल का सामना करना पड़ता है। जिस तरह जब उन्हें तनख्वाहें दी जाती हैं या उनको वेजेस का मामला आता है, वहाँ पर उन्हें कम वेजेस के ऊपर रखा जाता है और बाज़ औक़ात हमारे जो मालका प्राइवेट स्कूल के मालिक हैं वो उन्हें ज़्यादा तनख्वाह पे साइन करवाते हैं और कम तनख्वाह देते हैं। वो बेचारी ख़वातीन जो हैं वो किसी के आगे इस बात का इजहार नहीं कर सकती, क्योंकि इस सूरत में उन्हें किसी यूनियन से राब्ता रखने की सूरत में या कहीं शिकायत करने की सूरत में नौकरी से बर्खास्त किया जाता है। चूँकि वो नौकरी टेम्परेरी है और उसका कहीं इंदराज या रिकॉर्ड नहीं होता, वो टीचर्स को रखते ही टेम्परेरी बेसिस पे हैं और वो उनके अदारे भी बाज़ दफ़ा रजिस्टर्ड नहीं होते और बाज़ दफ़ा गैर रजिस्टर्ड अदारे जो हैं वो इसी तरह टीचर्स को कुछ महीनों के लिए रख कर और बाद में नौकरी से निकाल देते हैं।
मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस इस हवाले से जो वर्किंग वुमेन के हवाले से रहा, टीचर्स के ऑर्गेनाइजेशन के हवाले से रहा, तो बहुत सारे हमें तो बीइंग टीचर हमें तो ये अलाउ ही नहीं है कि हम कलेक्टिव बार्गेनिंग कर सकें। सबसे बड़ा तो ये प्रॉब्लम है।
यूनियन बिल्कुल होना चाहिए उन इदारों में, क्योंकि यूनियन जो बार्गेनिंग करके आपको दे सकती है, दिलवा सकती है, वो इंतज़ामिया आपको ख़ुद ब खुद नहीं दे सकती, कभी भी नहीं दे सकती, चाहे वो जितनी ही अच्छी इंतज़ामिया क्यों ना हो।
गैर मसावी उजरत के अलावा तंग नज़र समाजी रवैये औरतों को मुआशी मैदान में मर्दों के मसावी मवाक़े भी फ़राहम नहीं होने देते। अभी तक हमारा मुआशरा खुद मुख्तार औरत के तसव्वुर को ही काबिल एतराज़ गर्दानता है। घर से निकल कर काम करने वाली औरतें रोज़ाना इस हतक आमेज़ रवैये का सामना करती हैं। ये माशरती माहौल भी I L O के Convention 100 की रूह की नफ़ी करता है।
हमारी ख़वातीन मर्दों के साथ काम करती हैं, उनके मरीज़ जो हैं वो मर्द होते हैं, उनके साथ वार्ड बॉय जो अटेंडेंट्स जो काम करते हैं वो ज़्यादातर मेल हैं, वहाँ पर डॉक्टर्स जो हैं वो ज़्यादातर मेल हैं। और ये ख़वातीन, हमारी ख़वातीन को जब रात की ड्यूटी करनी पड़ती है और रात के टाइम वो अकेली होती हैं, और इसमें हमारी ख़वातीन को बहुत सेक्सुअल हरासमेंट बहुत ज़्यादा होती है इसमें।
कोई लड़की अगर जॉब के लिए जाए तो पहले तो उनको अपने बॉसेस को प्लीज़ करना पड़ता है, तो फिर उसको वो जॉब मिल रही है। और अगर वो जॉब बॉसेस के प्लीज़ नहीं कर रही है तो वो जॉब उसको नहीं मिल रही।
जहाँ पे ज़्यादा बड़ी फैक्ट्रीज़ हैं वहाँ पे फिर भी कुछ मैकेनिज़म्स हैं जहाँ थोड़ा बहुत ट्रेड यूनियंस हैं, लेकिन जहाँ छोटे लेवल पे कारोबार हो रहे हैं और जहाँ औरतें इन्वॉल्व हैं वहाँ पे बहुत ज़्यादा सेक्सुअल हरासमेंट भी है और औरतें फिर भी मजबूर होती हैं, काम करती हैं। और
अभी मैं इधर काम करता हूँ, आज तीन साल हुआ। इधर भी ऐसी हम लोग से सफाई भी कराता है, लेट्रिन भी धोआता है, क्या बोल मजबूरी का।
तो ये लोग का भी इधर हम लोग का तनख्वाह भी कम, तेईस सौ तनख्वाह। ओवर टाइम करता हूँ दिन रात। आज नौ बजे जाता हूँ, रात को चार पाँच बजे आता हूँ। हम लोग को कितने हिसाब बांधता, हम लोग के हिसाब में तो ज़्यादा मान ला, कभी तीन हज़ार, कभी छब्बीस सौ, ढाई हज़ार भी हम लोग को तनख्वाह उठाता हूँ। इतना दिन रात मेहनत करके। जो घंटा एक घंटा खाना का छुट्टी तो भी आधा घंटा का देते हम लोग को। क्यों मजबूरी के टाइम जो थोड़ा देर होता है डांट पड़ता है ऊपर से, डर से सब भाग जाता हूँ नीचे। मजबूरी का ले गया क्यों घर पे बैठे मोहल्ला भी कोई काम होता है होता ही नहीं, बच्चे तो पालना है, घर कौन चलाए, मर्द होता है घर चला लेता है, मर्द नहीं जिसके उसको कौन चलाए। तो मर्द बन के पिछड़ी जाता हूँ, औरत बन के घर पे आता हूँ, क्या करूँ, मजबूरी।
हमारे नर्सिंग प्रोफेशन में हमारे पास ख़वातीन जो हैं वो ज़्यादा तादाद में हैं, मर्द हज़रात बहुत कम हैं। लेकिन ख़वातीन का जहाँ तक ताल्लुक़ है कि हमारे बहुत सारे मसाइल हैं। हमारी ख़वातीन जो हैं उनकी सैलरीज़ बहुत कम है जितना कि वो काम करती हैं। गवर्नमेंट में सैलरी है तो कम, लेकिन प्राइवेट सेक्टर जो है हमारा उससे ज़्यादा भी उनको फिफ्टी परसेंट सैलरी कम देता है। प्राइवेट सेक्टर में नर्स की सैलरी स्टार्ट करते हैं दो हज़ार से और मैक्सिमम पैंतीस सौ पे चली जाती है, इससे ज़्यादा सैलरी नहीं देते, सिवाय एक आध अदारे के, वरना आम तौर पे उनको सैलरी दो इसी के दरमियान रहती है। और वक्त के साथ साथ उनकी सैलरी जैसे बढ़नी चाहिए थी वो नहीं बढ़ी, वो उसी जगह पे खड़े हैं, जबकि बाकी प्रोफेशंस में ख़वातीन की सैलरी जो है वो काफ़ी बढ़ी हैं, उनका स्टेटस भी बढ़ा है। लेकिन नर्सिंग प्रोफेशन में हमारे पास उसका स्टेटस जो है वो पहले से बहुत नीचे आ गया है।
जो लड़कियां घर से काम से निकलने निकलती हैं, कोई लालू खेत में रहती है, कोई जहांगीराबाद में रहती है, मुख्तलिफ़ इलाके से मज़ाफ़ाती बस्तियाँ फैक्ट्रियों के अंदर काम करने के लिए जब निकलती हैं तो वो मुझे बताती बाजी में किन किन मसाइब का, जब घर से सुबह निकल के जाती हैं तो बस से हम जाते हैं, बस से जाते हैं, दफ्तर पहुंचते हैं तो सबसे पहले हमें उन उन जो वहाँ के ऊपर सुपरवाइज़र हैं उनकी निगाहों का हमें सामना करना पड़ता है, मालिक की निगाहों का सामना करना पड़ता है। वहाँ हम सब धन तन मन धन से काम करके जब निकलते हैं तो ट्रैफिक का मसला अगर हम घर से देते हुए तो मोहल्ले के लोगों का हमें फेस करना पड़ता है कि मोहल्ले के लोग कहते हैं अभी गई थी, अभी देर से क्यों आई। ये नहीं सोचते एक मर्द अगर काम करने के लिए गया वो देर से आया है, बस की हो सकती है, रास्ते में सौ बात हो सकती है, या फैक्ट्री में देर हो सकती है। उधर वो कहते उधर वो घर वाले कहते हैं, और अगर वो शादीशुदा है तो उसका शौहर ये कहता है भाई किस यार के पास गई हुई थी, ये आके वो जब मुझे बताती हैं तो मैं कहती हूँ ये औरत जो काम करने के लिए इसके तो दो रात तेरह तो साल है, घर का काम वो, वो करके दे, बच्चे वो संभाले, फैक्ट्री में काम वो करे और फिर वो तमाम लोगों के ताने और भी सुने। ये सूरत हाल एक औरत को यहाँ।
मैं समझती हूँ कि ये हमारे लिए एक मेजर इशू है कि हमारे यहाँ जो ख़वातीन हैं, जो ख़वातीन वर्कर्स हैं, उनके पास अपने अपनी स्किल डेवलपमेंट के मौके जो हैं वो मसावी नहीं हैं। शुरू से ही जो एक डिस्क्रिमिनेशन है, एक जो तास्सुब है औरतों के ख़िलाफ़, जो घरों से शुरू होता है, जहाँ पे ख़ानदान भी नहीं चाहता कि बेटियों के ऊपर उस तरह से अपना इन्वेस्टमेंट की जाए जिस तरह के वो बेटों पे करना चाहते हैं। जिस तरह मैं पहले बात कर रही थी कि क्योंकि उनका ख्याल है कि बेटे ने आगे जाके वर्कर बनना है, कारकुन बनना है, कमाना है और घर को चलाना है, तो इसलिए जब फैमिली के लिए ये फ़ैसला करने का वक्त होता है कि किसकी तालीम के ऊपर, किसकी को हुनर सिखाने के ऊपर वो अपने रिसोर्सेज या जो उनके पास जो भी उनके वसाइल हैं वो ख़र्च करें, तो आमतौर पे वो लड़कों को उसके ऊपर प्रेफरेंस देते हैं। तो वहीं से ये है। फिर आप देखें कि हमारी रियासत में अभी अभी अगर आप देखें कि जो वोकेशनल सेंटर्स हैं उनके आप अदारे देखें तो बहुत कम ऐसे हैं जहाँ पे ख़वातीन जा सकती हैं।
इक्वल वेज पे की बात हम कर रहे हैं तो मिनिमम वेज का एक लॉ है जो उन्नीस से यहाँ बना हुआ है। उसमें अब तक ये था कि वो 50 से कम अगर कहीं लोग काम करते हैं तो उन पर लागू ही नहीं होता था। और Pakistan का जो इंडस्ट्रियल कमर्शियल स्ट्रक्चर ऐसा है कि 70 परसेंट से ज़्यादा लोग तो ऐसी जगहों पे काम करते थे जहाँ 50 से कम होंगे, इसलिए उन पर वो लगता ही नहीं था। और मिनिमम वेज बहुत कम रही है वैसे भी, जो ज़रूरत के मुताबिक होनी चाहिए वो नहीं है। तो अगर आपने लॉ बनाया है, मिनिमम वेज जो है वो वो लॉ सब पर नहीं लगता है और मिनिमम वेज ऐसी डिटरमिन की है जो एक्चुअली बेसिक मिनिमम नीड्स को पूरा नहीं करती है, तो भी लॉ का पर्पस जो है वो वो डिफीट हो जाता है।
लेबर डिपार्टमेंट्स हैं, इंस्पेक्शन टीम्स हैं, वो विज़िट करें फैक्ट्रीज़, देखें कि जो कवानीन हुकूमत ने बनाए हैं उन पर अमल हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो इस सिलसिले में हमारी कोशिश ये होगी कि जो हमारी फेडरल लेवल पर मॉनिटरिंग टीम है वो सूबों के साथ एक लियाज़ां रख कर कोशिश करे कि इम्प्लीमेंटेशन शुड बी टोटल और इसमें किसी किस्म की कोई कमी नहीं होनी चाहिए।
इम्प्लीमेंटेशन के लिए मैं यही कहूँगी कि लेबर डिपार्टमेंट्स को जो है कहलाते लेबर डिपार्टमेंट बने हैं लेबर्स के लिए, तो उनको अपने रोल जो है वो सही अदा करना चाहिए। ये नहीं कि मैनेजमेंट के पास चले गए और लिफाफे लेकर जेब में डाल के चले आ गए। यहाँ तक करते लेबर डिपार्टमेंट के लोग कि वो मैनेजमेंट से लिफाफे लेकर चले जाते।
जो औरतें मजबूरी के तहत काम करने के लिए निकलती हैं उनको चाहे मुआवजा मिले बराबरी का या ना मिले, वो हर हाल में काम कर, उनको करना है, क्योंकि काम करना जो है वो उनकी सर्वाइवल का मसला है, उनको उनको ज़िंदा रहना रहने के लिए वो उनका काम करना ज़रूरी है। लेकिन इक्वल वेज का मतलब मसावी जो एक मुआवजा है वो मिलना तो हर एक का बुनियादी हक है। तो उस लिहाज से ये ये ज़रूरी था कि ये हम वो हक लोगों को हम देते, लेकिन इसका मैं समझती हूँ हरगिज़ शायद ये मतलब नहीं होगा कि वो वो हक देने से जो वर्कर्स के राइट्स हैं वो इंश्योर हो जाएंगे या वो उनको ख़ुद ब खुद मिल जाएंगे। उसके लिए बहुत सारी और चीज़ें हैं जो हमें करनी पड़ेंगी अगर हम वाकई चाहते हैं कि लोगों को उनका जो काम है उसका मुआवजा मिले, इक्वल वर्क, वो जो कहते हैं ना equal wages for equal work, क्योंकि इक्वल वेज मेरे लिए ठीक है, ये एक बहुत प्रिंसिपल इशू है और लीगल इशू है और ये एक बहुत ज़रूरी नेसेसरी कंडीशन है कि ये होना चाहिए, क्योंकि ये लीगल राइट्स जो हैं वो एक फ्रेमवर्क सेट करते हैं माशरे के अंदर और मैं समझती हूँ वो बहुत ज़रूरी है। लेकिन लीगल राइट्स क्या ज़रूरी नहीं है कि लीगल राइट मिलने से लोगों को खुद ब खुद उनके हकूक़ मिल जाएंगे।
ऐसा लॉ आ भी जाए तो मैं समझती हूँ इम्प्लीमेंट होने में बहुत टाइम लगता है उसको, और इंतज़ामिया मैं समझती हूँ उसको आगे लाने में प्रॉब्लम क्रिएट करेगी नहीं, क्योंकि अगर वो बराबरी की बुनियाद पर ऐसा करती है तो उसके लिए ख़ुद प्रॉब्लम है। फिर तो लॉ आना तो चाहिए, आ जाएगा, लेकिन उसका ये कि इम्प्लीमेंट हो ईमानदारी से, तो फिर मैं समझती हूँ कि ज़रूर होना चाहिए।
इस Convention को साइन करना बड़ा ज़रूरी इसलिए भी है कि अब हम इसके लिए Pakistan के अंदर बैठ के कुछ कर तो सकते हैं, हम हुकूमत से कह सकते हैं कि आपने ये किया है, अब आप के ये कवानीन हैं, इनको इम्प्लीमेंट करें, तो उसके लिए इंसान काम शुरू कर सकता है। लेकिन अगर ये हो ही नहीं तो फिर आप कहाँ से शुरू करेंगे, आगाज़ कहाँ होगा? वो मेरे ख़्याल में इस हवाले से ये एक ज़रूरी कदम था जो कि उठा लिया गया है। अब हमने इसको आगे लेके जाना है।
Here in Pakistan, uh, I, I can see some culture barrier as well, where men and boys get highest priority than women and girls. I think this is the barrier, but I think this is just a lack of education. People has to be educated, people has to be made aware that uh, humanity, uh, being human beings like us, men and women, we are equal. So this message has to be uh, uh, brought to the attention, I think, through education at all educational level, from uh, the, from the from the primary school up to the university level. If we can introduce a kind of curriculum on equality for men and women, I hope within five years' time this culture will also, or I mean, not totally change, but there will be a change in the way of people thinking about uh, females' uh, participation in economy.
जैसे इंग्लैंड में देखें, 1970 में इक्वल पे का लॉ बना था, अभी कोई दो साल पहले तो उन्होंने एक रिव्यू कराया तो पता चला कि अभी भी थर्टी परसेंट का डिफरेंशियल मौजूद है। मर्दों और औरतों के वेजेस में तीस साल यानी 2000 में हुआ था। सेवेंटी में लॉ बना और 2000 में उसका रिव्यू हुआ तीस साल के बाद। थर्टी परसेंट जो है उसमें डिफरेंशियल अभी भी है, औरतों की wages on average thirty percent कम है फॉर लाइक वर्क। तो और वहाँ पर ज़ाहिर है कि औरतों की मूवमेंट भी है, ट्रेड यूनियन स्ट्रॉन्ग है, जनरली सोसाइटी के अंदर इक्वालिटी के नोशंस जो हैं वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं, इंस्टीट्यूशंस मौजूद हैं जहाँ लोग जा सकते हैं, लेबर जुडिशरी हमारे जैसी नहीं है कि कोई पैसे दे के जो मर्ज़ी करा ले, लॉ से को अपने राइट को प्रोटेक्ट कराना निस्बतन आसान है शहरियों के लिए। तो उसके बावजूद तीस साल के बाद अगर वहाँ ये डिफरेंशियल मौजूद हैं तो इसका मतलब ये कि सिर्फ लॉ बन जाना काफ़ी नहीं होगा।
तरबियत के दौरान जो कि आपको कदर सिखाई जाती है कि आपकी एक जो है सोशल वर्ल्ड वो आदमियों से अलग है और एक सिक्लूजन का और एक सेपरेशन और एक पर्दे की कॉन्सेप्ट जो है उसकी वजह से ख़वातीन घर से उसी वक्त निकलना उनको इजाज़त भी मिलती है और वो निकलना पसंद भी करती हैं क्योंकि उनको सिखाया गया है कि आपकी जगह जो है वो घर की चार दीवारी के अंदर है। उसी वक्त करती हैं जबकि उनके लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है माशी तौर पे एक उजरत कमाना, और अगर उनका ये मसला हल हो जाए तो वो फिर चाहेंगी कि फिर काम करना बंद कर दें। तो ये सिर्फ उस वक्त तक होता है, चाहे ये देही इलाकों में हो चाहे ये अर्बन एरियाज़ में हो। तो एक उस कदर की वजह से जब तक उससे बाहर निकला जा सके और ये एहसास दिला जा, जा सके माशरे में कि ये ख़वातीन का अगर वो काम करना चाहें तो ना सिर्फ माशी ज़रूरत की वजह से मगर अपने आप को किसी ऐसे काम में इन्वॉल्व करने के लिए जिससे कि उनकी ख़ुद की भी अपनी एक उनको सेटिस्फैक्शन मिलती हो, उस कदर को डेवलप करने की ज़रूरत है ताकि औरत ये ना समझे कि हमें सिर्फ मुसीबत की वजह से काम करना पड़ता है, ये हमारा हक़ है।
ख़वातीन के अंदर अपने राइट की अवेयरनेस कि अगर हम काम करना हमारा हक है और आप समझते हैं कि अगर मैं अपने अपने इस हक को इस्तेमाल करना चाहूँ तो मैं काम करना चाहूँ तो कर सकते हूँ और अपने लिए एक बेहतरी ज़िंदगी में बेहतरी ला सकते हैं।
जैसे एक मर्द है, उस, उसके, उसकी जो उसके पास जो स्किल्स हैं, उसके पास जो ह्यूमन कैपिटल है बेचने के लिए ना जॉब मार्केट में, वो औरत के पास ज़्यादातर जो अक्सरियत हमारी औरतों की उनके पास नहीं होता है। बदकिस्मती से हमारे यहाँ ज़्यादातर औरतें इसी तरह के काम करती हैं जिससे उनको किसी तरह की पर्सनल सेटिस्फेक्शन नहीं है, बल्कि उनका बहुत ज़्यादा माशी और समाजी इस्तेसाल भी होता है।
The real core problem is how to get people educated and trained and get employed. Once they get employed, they will take care of their health, of their children's education, of their children's nutrition, everything. So at the end, there's a Chinese saying that uh, don't give fish to people, but train people how to fish. This is sustainability, you know. But so far, I think the development for this uh, couple of uh, last decade is just giving people fish and how, how far and how much fish can we give them. But if we train them how to fish, leave them alone, they will fish more than what we can give them.
शुरू से ये पूरा एक सर्कल है जिसमें एक साइकिल है, फैमिली है, फिर पूरी कम्युनिटी का एक प्रेशर है, फिर रियासत भी इन्वेस्ट नहीं करती है। तो मसला ये कि फिर औरतें जो हैं वो जॉब मार्केट के अंदर, जिसमें हम क्लियरली देखते हैं कि एक सेग्रीगेशन है जॉब मार्केट के अंदर, वो जॉब्स जिसके जिसमें ज़्यादा आगे जाने के मौक़े हैं, जैसे वहाँ पे तो वो ज़्यादा उसमें कंसंट्रेशन मर्दों का है और औरतें आमतौर पे जो सेकेंडरी सेक्टर है जॉब मार्केट का उसमें कंसंट्रेट करती हैं।
हमारे यहाँ सेक्स सेग्रीगेशन शुरू से रहा है। आपको पता है ये ट्रेडिशनली हम लोग जो हैं बहुत ओरिएंटेड हैं टुवर्ड्स सेक्स सेग्रीगेशन। उसके बाद प्रॉबेबली सब लोग जो है, कुछ लोग जो हैं वो एक उसको रिलीजियस पहलू भी दे देते हैं और उसकी वजह से कहते हैं कि नहीं औरत अलग और मर्द अलग। सो शुरू से Pakistan के अंदर jobs for man and jobs for women रही हैं और इसकी वजह से आपको पता है जब ये डिवीज़न हो जाता है या जब ये तफरीक हो जाती है तो उसके अंदर फिर ऑब्वियसली औरतें वही जॉब्स टेकअप करेंगी जो कि उनके लिए मखसूस की गई हैं या जो उनके लिए आम सूरत में अवेलेबल होती हैं। तो जब एक औरत के लिए सेगमेंट ऑफ जॉब्स जो है वो अलग कर दिया गया है तो वहाँ कोई भी वेजेस डिटरमिन करें एम्प्लॉयर्स, उसको कोई चैलेंज तो नहीं कर सकता है क्योंकि मर्द नहीं काम कर रहे हैं, औरतें काम कर रही हैं।
मैन्युफैक्चरिंग में भी आप देखें कि मैनेजर्स मर्द हैं तो औरतें वर्कर्स हैं। अब सर्विस सेक्टर में भी हम दे, ये देखते हैं कि बॉस जो हैं वो अभी भी आदमी ज़्यादा हैं और सेक्रेटरीज जो हैं उनको सर्व करने वाली वो अभी भी ख़वातीन हैं। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजीज़ आ रही हैं, अभी भी हम ये देख रहे हैं कि जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं नई इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की स्किल्स में वो ज़्यादा मर्दों के पास हैं। आदमी सॉफ्टवेयर डेवलप करते हैं और औरतें डेटा एंट्री में जा रही हैं, you know वो कंप्यूटर सीख के डेटा एंट्री कर रही हैं। तो ये जो एक तासुब है औरतों के ख़िलाफ़ और ये जो एक तसव्वुर है कि औरत जो है उसकी एक ही शनाख्त है और वो उसकी शनाख्त जो है वो एक माँ और बीवी के हवाले से है, ये एक बुनियादी वजह बनती है क्योंकि औरत सिर्फ माँ और बीवी नहीं है, वो कारकुन भी है, उसकी दूसरी शनाख्तें भी हैं। मगर मसला ये है कि पूरा जो माशरा है वो इस सोच नज़रिए के तहत औरत के ऊपर किसी भी किस्म के वसाइल को अपने सर्फ नहीं करना चाहता और वो हम क्लियरली देखते हैं। अगर आप, मैं समझती हूँ कि अगर आप जेंडर बजटिंग करें जो मुख्तलिफ़ हमारे गवर्नमेंट के सेक्टर्स हैं, एजुकेशन में आप देख लें, हेल्थ में देख लें, आप एम्प्लॉयमेंट जाके मिनिस्ट्री में देख लें कि कितना पैसा है जो ख़र्च हो रहा है ख़वातीन के, चाहे वो स्कूल हैं या you know facilities पर, कितना ख़र्च होता है मर्दों की जो ज़रूरियात हैं उसको पूरा करने के लिए। तो मैं समझती हूँ कि हमारी जो हुकूमत और रियासत है वो इसमें भी अपना किरदार अदा कर रही है कि वो औरतों को जो एक वो जो ये जो सोच है कि औरतों की इस शनाख्त को तस्लीम ना करने के का हवाला वो वहाँ रियासत में भी हमें नज़र आता है और माशरे में भी नज़र आता है।
गो के ILO के Convention 100 की तौसीक़ के नतीजे में बनाया जाने वाला मसावी उजरत का कानून यकीनन एक खुश आइंद इक़दाम है, लेकिन यह हकीकत भी वाज़ेह है कि महज़ कानून साज़ी औरत पर रवा नाइंसाफ़ियों का इज़ाला नहीं कर सकती। इसके साथ साथ ऐसे इक़दामात भी ज़रूरी हैं जिनसे माशरे की अक़दार और रवैयों में मुस्बत तब्दीली आ सके और औरत तासुबात से निजात पाकर खुली फ़िज़ा में सांस ले सके। ये तब्दीली बहरहाल आएगी। आज की औरत की बढ़ती हुई खुद एतमादी यकीनन एक बेहतर कल की नवीद है।